नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको गला या आवाज़ बैठने से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। गला बैठने का अर्थ होता है आवाज़ में अचानक परिवर्तन आना, जिसे आम भाषा में आवाज़ बैठना भी कहा जाता है। ये अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, बल्कि किसी समस्या का लक्षण है। गला बैठने का मुख्य कारण होता है स्वर तंत्रियों या स्वर तंत्र में सूजन आना। ये सूजन उत्तेजना या इन्फेक्शन के कारण आ जाती है। गला बैठने पर आपकी आवाज़ भारी व मोटी हो जाती है और इससे आवाज़ कम ज़्यादा भी हो जाती है। आमतौर पर आवाज़ या गला बैठने का कोई गंभीर कारण नहीं होता और ये कुछ दिनों में ही अपने आप ठीक होने लग जाता है। लेकिन आप अगर लंबे समय तक इस समस्या से परेशान हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे जिससे आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं उन घरेलू उपचारों के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। छोटी इलायची, लौंग तथा मुलैठी तीनों का चूर्ण तीन तीन ग्राम की मात्रा में गर्म पानी से सेवन करने से इसमें बहुत ही आराम मिलता है। पाँच पत्ते तुलसी, दो लौंग, चार दाने काली मिर्च तथा आधा चम्मच धनिया के दाने लेकर एक कप पानी में काढ़ा बनाकर सेवन करने से भी लाभ होता है। दस ग्राम देसी अनार के छिलके एक कप पानी में उबाल लें। जब पानी जलकर आधा कप रह जाए तो उसमें दो लौंग का चूर्ण तथा एक चुटकी पिसी हुई फिटकरी डाल लीजिए। इस पानी से बार-बार गरारे करने से भी लाभ होता है। बेर के पत्तों को पीसकर पानी में औटा लीजिए, फिर इसे छानकर इसमें ज़रा सा नमक मिलाएं। इस पानी से कुल्ला करने पर भी सारे गले के विकार दूर हो जाते हैं। बैठे हुए गले के लिए अदरक बेहद अच्छी जड़ी बूटी होती है। अदरक गले के स्वर तंत्र के आसपास श्लेष्म झिल्ली को काफ़ी आराम पहुंचाती है और सूजन को भी कम करती है।
इसके इस्तेमाल के लिए सबसे पहले एक कप पानी में अदरक के तीन से चार टुकड़ों को डाल लीजिए। अब इन्हें उबालने के लिए रख दें। कम से कम पाँच मिनट तक अदरक को उबलने के लिए छोड़ दीजिए। जब अदरक अच्छे से उबल जाए, तब मिश्रण को छानकर गरम-गरम पी जाइए। आप अदरक की चाय में चीनी भी मिला सकते हैं, जिससे उसका स्वाद थोड़ा बेहतर हो जाएगा। इस चाय को तब तक पिएं जब तक गला बैठने की समस्या पूरी तरह से चली ना जाए। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।